सुस्वागतम बच्चों, आज हम हिंदी में मात्रा से बने हुए कुछ शब्दों की जानकारी प्राप्त करेंगे। हमने इसके पिछले वीडियो में उ, ऊ, री, ए, ऐ तक की मात्राएं पढ़े और उससे बने हुए शब्दों को भी पढ़े। अब हम अगला ओ, औ, अम, अह से बने हुए मात्रा के शब्दों को सीखेंगे। यह देखिए, यह है ओ। ओ की जो मात्रा के चिन्ह है, देखिए एक सीधी नीचे लाइन लगी हुई है, ऊपर एक मात्रा दिया है, यह है ओ। अब इससे बने हुए कुछ शब्दों को सीखेंगे। पहला शब्द देखिए, रोटी। रोटी में देखिए र है, र में ओ की मात्रा लगी हुई है, रो, ट, ट में तो बड़ी की मात्रा लगी हुई है, बन गया रोटी। दूसरा शब्द है कोट। क, क में ओ की मात्रा को, ट, बन गया कोट। तीसरा शब्द है नोट। नोट शब्द में देखिए न, न में ओ की मात्रा नो, ट, बन गया नोट। चौथा शब्द है तोता। त है, देखिए पहला जो त है उसमें ओ की मात्रा लगी है, बन गया तो। फिर दूसरा त है उसमें आ की मात्रा लगी, बन गया तोता। पांचवा शब्द है मोटा। म, म में ओ की मात्रा लगी हुई है, एक नीचे सीधी लाइन, एक ऊपर देखिए मात्रा, बन गया मो। ट, ट में आ की मात्रा टा, मोटा। छठवां शब्द है मोर। मोर शब्द में म में ओ की मात्रा लगी हुई है और र है साथ में, बन गया मोर। सातवां शब्द है छोटा। छ, छ में ओ की मात्रा छो, ट, ट में आ की मात्रा लगी हुई है, बन गया छोटा। आठवां शब्द है धोबी। ध, ध में ओ की मात्रा धो, ब, ब में ई की मात्रा है, बन गया धोबी।
नौवां शब्द है लोहा। ल ल में ओ की मात्रा लगी हुई है, बन गया लो। ह में आ की मात्रा है, बन गया लोहा। यह देखिए, यह ओ की मात्रा से ही बने हुए शब्द तीन अक्षर के हैं। पहला शब्द है पोशाक। पोशाक, प में ओ की मात्रा लगी हुई है, पो, श में आ की मात्रा शा, क, पोशाक। दूसरा शब्द है बोलना। बोलना में ब में ओ की मात्रा लगी हुई है, बो, ल, न में आ की मात्रा ना, बोलना। तीसरा शब्द यहाँ पर है भोजन। भ भ में ओ की मात्रा भो, ज, न। चौथा शब्द है सोचना। स स में ओ की मात्रा सो, च, न में आ की मात्रा ना, सोचना। पांचवा शब्द है देखिए कोमल। क क में ओ की मात्रा को, म, ल। अब हम अ की मात्रा से बने शब्दों को पढ़ेंगे। देखिए यह है अ। अ की मात्रा में एक नीचे सीधी लाइन, ऊपर दो मात्राएं। यह अ की मात्रा है। इससे बने हुए शब्दों को पढ़ेंगे। पहला शब्द है पौधा। पौधा में देखिए प में अ की मात्रा लगी हुई है, प, ध में आ की मात्रा धा, पौधा। दूसरा शब्द है कौन। कौन शब्द में क अक्षर में देखिए अ की मात्रा लगी हुई है, क और न बन गया कौन। तीसरा शब्द है मौज। मौज में म में अ की मात्रा मौ ज। चौथा शब्द है मौन। म में अ की मात्रा मौ न। पांचवा शब्द है दौलत। द में देखिए अ की मात्रा लगी हुई है, बन गया दौ ल त, दौलत। छठवां शब्द है मौसम। म म में अ की मात्रा मौ स म बन गया मौसम। सातवां शब्द है देखिए र र में अ की मात्रा र न क, शब्द हो गया रौनक। आठवां शब्द है न न में अ की मात्रा नौ क र, नौकर। नौवां शब्द देखिए क क में अ की मात्रा क श ल हो गया कौशल।
दसवां शब्द है ह, हमें अ की मात्रा ह, स, ला, ल में आ की मात्रा है, बन गया हौसला। अब हम अंक की मात्रा से बने हुए शब्द को पढ़ेंगे। यह देखिए, यह है अंग। अ के ऊपर एक बिंदी बन गया अंग। अक्षर के ऊपर अगर बिंदी है तो वह अंक की मात्रा है। अंक की मात्रा से बने शब्द देखिए। पहला शब्द है ज, ज पे अंक की मात्रा जंग, ग, ल, बन गया जंगल। दूसरा शब्द है म, म पे अंक की मात्रा मंग, ग, ल, बन गया मंगल। तीसरा शब्द है अंग, गु, र, बन गया अंगूर। चौथा शब्द है ग, ग पे अंक की मात्रा लग गई है, बन गया गंगा। पांचवा शब्द है प, प पे अंक की मात्रा पन, ड, ड पे ई की मात्रा डी, त, पंडित। यहाँ देखिए, यहाँ भी अंक की मात्रा से बने हुए कुछ शब्द हैं। पहला है र, र पे अंक की मात्रा रंग, ग। दूसरा है प, प पे अंक की मात्रा पन, थ। तीसरा है स, स पे अंक की मात्रा सन, त। चौथा शब्द है देखिए क, क पे अंक की मात्रा कंग, ग, न, कंगन। पांचवा शब्द है देखिए प, त पे अंक की मात्रा तंग, ग, पतंग। छठवां शब्द है देखिए क, क पे अंक की मात्रा कन, च, न, कंचन। सातवां शब्द है अ, न पे अंक की मात्रा नन, त, अनंत। आठवां शब्द देखिए र है, र पे अंक की मात्रा रंग, ग, ग में बड़ी की मात्रा गी, ल, ल में आ की मात्रा ला, बन गया रंगीला। र के ऊपर अंक की मात्रा है। नौवां शब्द है च, च पे अंक की मात्रा चन, द, न, शब्द बन गया चंदन। दसवां शब्द है संग, स पे अंक की मात्रा है तो बन गया संग। ग, ग में बड़ी की मात्रा है, बन गया गी, त, इसमें स के ऊपर अंक की मात्रा है, बन गया संगीत। यह देखिए, यह है अह, अ के बगल में दो बिंदी। अह की मात्रा से बने हुए शब्दों को हम पढ़ेंगे। देखिए, अ है, बगल में दो बिंदी, उसके जो चिन्ह है अक्षर के बगल में दो बिंदी लगी हुई होती है।
पहला शब्द देखिए, अ, त त के बगल में दो बिंदी है जो अह की मात्रा के चिन्ह है, बन गया अतः। दूसरा शब्द है न, म म के बगल में दो बिंदी, अह की मात्रा के चिन्ह, बन गया नमः। तीसरा शब्द है पु, न, अह की मात्रा के दो बिंदी देखिए, पढ़ेंगे हम उसे पुनः। चौथा शब्द है आधा स, व, त, अह की मात्रा के दो बिंदी हैं, बन गया स्वतः। पांचवा शब्द है अन, त त के बगल में देखिए फिर से दूसरा जो त है उसके बगल में अह की मात्रा के दो बिंदी लगे हुए हैं, पढ़ेंगे अंततः। छठवां है फ, ल, त, दो जो देखिए बिंदी के रूप में अह की मात्रा लगी है तो इसका उच्चारण करेंगे फलतः। सातवां क्र, म, श, फिर अह की मात्रा के दो बिंदी लगे हुए हैं, पढ़ेंगे क्रमशः। आठवां है सम, भ, व, त त के बगल में अह की मात्रा के जो चिन्ह दो लगे हुए हैं बिंदी के रूप में, उसे पढ़ेंगे मिलाकर हम शब्द को संभवतः। आज हमने ओ, औ, अम, अह की मात्रा से बने हुए शब्दों को पढ़े। आप इसे नोटबुक में लिखिए और पढ़िए। धन्यवाद बच्चों।